Dear student, welcome to the Universal. हम लोग डिस्कस करेंगे प्रश्नावली 3.5 का सेकंड नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है सेकंड का, ए और बी के किन मानों के लिए निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। कंडीशन आपको पता होना चाहिए, अपरिमित रूप से अनेक हल है तो मेरे साथ बोलिए, A one by A two is equal to B one by B two is equal to C one by C two. ये कंडीशन हमारा जो है फॉलो करना चाहिए, पूरी तरह से सेटिस्फाई होगा ये वाला कंडीशन, तब उस कंडीशन में रैखिक समीकरण युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। तो क्वेश्चन पहले देख लिए, अब इसका आंसर ढूंढते हैं। दूसरा का पहला, ठीक है, दिया हुआ है two x plus three y is equal to seven, ठीक है। तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में, जब भी इस टाइप का इक्वेशन आएगा उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेंगे, फिर उसके बाद सॉल्व करने के लिए यह समीकरण मानेंगे। तो समीकरण वन एवं a minus b into x plus a plus b into y is equal to three a plus b minus two. तो इसको भी हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में लाते हैं, a minus b into x plus a plus b into y, ये इधर आएगा माइनस में आ जाएगा, तो टोटल वैल्यू ये हमारा three a plus b minus two, cost में लिख करके जीरो, इक्वेशन टू। यहाँ पे यहाँ क्या है, A one is equal to two, B one is equal to three, C one is equal to minus seven, इतना है। और ए टू कितना हो जाएगा हमारा इससे, A minus B, B two कितना हो जाएगा ए प्लस बी, और सी टू कितना हो जाएगा हमारा, माइनस में है ना, माइनस पूरा उतार दीजिए आप, three a plus b minus two, इतना तो हो जाएगा। अब यहाँ पे समीकरण युग्म के अनेक रूप से सॉरी अपरिमित रूप से, अपरिमित रूप से अनेक हल के लिए क्या है कंडीशन हमारा, A one by A two is equal to B one by B two is equal to C one by C two, ये कंडीशन है। तो यहाँ से इम्प्लाइज that ए वन क्या है हमारा two divided by A minus B is equal to B क्या three A plus B, C क्या होगा minus seven minus three A plus B minus two. अब तीनों से एक रिलेशन निकालते हैं, ठीक है। ये two by A minus B is equal to three by A plus B is equal to seven by three A plus B minus two, ये एक दूसरे के इक्वल है। तो ये दो में और ये दो में हम लोग रिलेशन निकाल करके फिर से solution निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो गया, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं, two A plus two B is equal to three A minus three B, ठीक है, ये हो गया हमारा। और दूसरा इधर से कितना हो जाएगा, nine A plus three B minus six is equal to seven A plus seven B, ठीक है। यहाँ से क्या देखते हैं, इसको इधर लेके आएँगे तो माइनस ए और इसको इधर लेके आएँगे तो plus five B is equal to zero. Equation इससे पहले हम लोगों ने इक्वेशन वन टू ले लिया था, तो यहाँ से थर्ड ले लेंगे इक्वेशन। और यहाँ पे क्या देखते हैं, सेवन ए को इधर लेके आएँगे तो टू ए बचेगा और सेवन बी को इधर से लेके आएँगे तो माइनस फोर बी हो जाएगा, ठीक है, minus six is equal to zero. यहाँ से हमारा two common, A minus B two B minus three is equal to zero, ठीक है। यहाँ से A minus two B is equal to three, equation four. अब क्या करेंगे, कोई एक मेथड यूज कर लेंगे, आ, कौन सा, कोई भी सा भी मेथड, विलोपन विधि या कि विस्थापन विधि, हम लोग यूज करेंगे विस्थापन विधि से, ठीक है। तो ए इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, थ्री प्लस टू बी हो जाएगा हमारा। तो समीकरण फोर से ए का मान समीकरण थ्री में रखने पे, ठीक है, माइनस ए का वैल्यू कितना हो जाएगा? Three plus two b plus five b is equal to zero. यहाँ से minus three minus two b plus five b is equal to zero, b is equal to one. ठीक है, यहाँ से b is equal to one निकला, b is equal to one समीकरण फोर में रखने पर, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? A minus two into one is equal to three, a is equal to five, अतः a is equal to five, b is equal to one, ये हमारा आंसर हो गया। अब दूसरा नंबर का क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। दूसरा का दूसरा क्या दिया हुआ, कहता के के किस मान के लिए निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म का कोई हल नहीं है। कोई हल नहीं है, इसका मतलब a one by A two is equal to B one by B two is not equal C one by C two, ये होना चाहिए। तो हम लोग पहले इक्वेशन लिखते हैं। दूसरा नंबर हल क्या दिया हुआ है, three x plus y is equal to one, इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं, ठीक है। एवं two k minus one into x plus k minus one into y is equal to two k plus one, equation two मान लेते हैं। अब आप लोग तो इसमें पूरा निपुण हो गए होंगे किसको ए वन, किसको ए टू, किसको सी वन सी टू लेना है, तो वही करेंगे। यहाँ A one is equal to three, B one is equal to one, C one is equal to one, A two कितना हो जाएगा हमारा two k minus one, B two कितना हो जाएगा के माइनस वन, और सी टू कितना हो जाएगा, ये देखिए यही होता है कि अगर आप स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं लिखते हैं तो आपका गलत होने का चांस ज़्यादा होता है। सी वन यहाँ पे क्या है माइनस वन, क्योंकि ये इधर आएगा इज इक्वल टू के इधर लेफ्ट साइड में। सी टू क्या हो जाएगा minus two k plus one. ये साइन का हमेशा ध्यान रखना, क्योंकि अगर साइन सही रहेगा तो आपका क्वेश्चन सही बनेगा, नहीं तो पूरा गलत हो जाएगा। ठीक है, क्या दिया हुआ है, रैखिक समीकरण युग्म के कोई हल नहीं है।
रैखिक समीकरण युग्म के कोई हल नहीं के लिए क्या होगा, A one by A two is equal to B one by B two is not equal C one by C two. ठीक है, तो यहाँ से ए वन क्या होगा हमारा थ्री, ए टू क्या हो गया two K minus one is equal to B one के जगह पे वन और बी टू के जगह पे के माइनस वन और is not equal to C one by C two. अब देखिए आपको मैं बता रहा हूँ माइनस टू के प्लस वन। इसमें क्या है ना, आप जो है रिलेशन इसी दोनों में निकाल सकते हैं, क्योंकि ये इससे रिलेशन में नहीं है, क्योंकि ये नॉट इक्वल टू, तो नॉट इक्वल टू तो आपका तो बहुत सारा वैल्यू हो जाएगा। तो के के लिए इससे इस दो से या इस दो से निकालने का कोई भी आपके लिए कुछ नहीं है, आप नहीं निकाल सकते, क्योंकि यहाँ पे इज़ नॉट इक्वल, ये कब अगर इसका फुल का वैल्यू फाइव, इसका भी फाइव आ गया, ठीक है, इसका सेवन आ सकता है, इसका एट आ सकता है, इसका नाइन आ सकता है, इसका टेन आ सकता है, कुछ भी आ सकता है इसका वैल्यू, क्योंकि इज़ नॉट इक्वल, ये दोनों के इक्वल नहीं है। तो इसके लिए इस कंडीशन में अगर इक्वल करने जाते हैं तो के का कुछ भी वैल्यू आ जाएगा। तो कांस्टेंट वैल्यू के लिए ये इससे सिर्फ इतना दो से आपका के का मान निकलेगा, ठीक है। यहाँ से इम्प्लाइज ऐड करेंगे three by two K minus one equal to one by K minus one. यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे टू के माइनस वन, ये हो जाएगा हमारा K minus one plus three, K is equal to two. अब इसको वेरीफाई करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं आप। के का वैल्यू टू निकला, इसमें रखिए दो दूनी चार माइनस एक तीन, एक हो गया। कितना था हमारा के का वैल्यू टू, वन हो गया, two minus one one one, ये भी वन हो गया। अगर यहाँ पे टू रखते हैं तो दो दूनी चार प्लस वन, एक बटा पाँच, तो इसका कोई लेना देना ही नहीं, कोई माँ बाप नहीं है, सिर्फ इससे आपका रिलेशन से, इस रिलेशन से सिर्फ दो के इससे रेस्पेक्ट से आपका के का वैल्यू निकलेगा, ठीक है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आप सभी को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए, और लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। Thank you very much.